नमस्कार दोस्तों, मैं रंजीत सिंह आपका स्वागत करता हूं ऑल व्यूज़ पर इस daily current affairs के सीरीज़ में। आज हम लोग पाँच जून की current affairs को हम लोग देखते हैं फटाफट इन शॉर्ट। ऑलरेडी आपके पास जो भी एनालिसिस होते हैं वो studyiq जैसे चैनल पर, unacdamey जैसे चैनल पर मिल जाते हैं, लेकिन फटाफट न्यूज़ जो होती है वो यहाँ पे मिलती है। तो देखते हैं वर्चुअल बायलैटरल मीटिंग हुई ऑस्ट्रेलिया के साथ। तो इंपॉर्टेंट हमारे लिए क्या है, वर्चुअल मीटिंग इंपॉर्टेंट नहीं है ज़्यादा वन लाइनर के लिए पढ़ने के लिए। इंपॉर्टेंट ये है ऑस्ट्रेलिया और ऑस्ट्रेलिया के पीएम कौन है। तो ऑस्ट्रेलिया के पीएम है स्कॉट मॉरिसन, ये हमें पता होना चाहिए, ये उनकी फ़ोटो है, ये वहाँ के थर्टीएथ पीएम है, तीसवें पीएम है। अगली न्यूज़ है ये दोस्तों कि वर्चुअल ग्लोबल वैक्सीन समिट हुई, इसको हेड किया यूके के PM Boris Jonhson ने। इसमें बातें किस लिए हुई, जो भी वैक्सीन का डेवलपमेंट हो रहा है इस प्रोसेस को तेज़ करने के लिए और क्लोजली कोऑपरेट करने के लिए बातें की गई कि सारे देश एक साथ आएँ और वैक्सीन को जल्दी से जल्दी बनाने का काम करें। इसके लिए India ने क्या किया, India ने इसी मीटिंग में क्या किया, पंद्रह मिलियन डॉलर की हेल्प करने की बात कही कि पंद्रह मिलियन डॉलर वो देंगे वैक्सीन डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए। और किसको देंगे दोस्तों, GAVI को। GAVI कौन है दोस्तों, global alliance for vaccine and immunisation. ये आपको याद रखना पड़ेगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट अलायंस है ये। ये WHO की तरह तो नहीं है लेकिन उससे कम भी नहीं है। तो उसी तरह की अलायंस है जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में चलती है, बीस सालों से चल रही है, दो हज़ार में इसका फाउंडेशन हो गया था। इसकी हेडक्वार्टर जो है जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। ठीक है दोस्तों, अब इंपॉर्टेंट चीज़ ये है दोस्तों कि ये आपको मैंने बताया कि वैक्सीन और इम्यूनाइजेशन के लिए काम करती है पूरी दुनिया में। ठीक है, और इसके जो मेंबर हैं पचास से ज़्यादा कंट्री, बहुत सारे कंट्रीज़ भी मेंबर हैं और बहुत सारे प्राइवेट और सरकारी ऑर्गेनाइजेशन भी हैं। बिल मेलिंडा गेट जो फाउंडेशन है वो इनको काफ़ी सपोर्ट करती है। तो दोस्तों दो हज़ार उन्नीस में GAVI का global hero award, vaccine hero award दिया गया था किसको, Sheikh Hasina जी को, जो बांग्लादेश की पीएम है। बांग्लादेश में अभी वैक्सीनेशन और इम्यूनाइजेशन का प्रोग्राम काफ़ी ज़ोर शोर से चल रहा है। तो उनके इसी अच्छे कामों के लिए, उनके ये जो वैक्सीनेशन का काम कर रहे हैं, इम्यूनाइजेशन का काम वो करवा रही हैं अपने देश में, उसके लिए उनको वैक्सीन हीरो का अवार्ड दिया गया था सितंबर दो हज़ार उन्नीस में। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, किसी भी एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। अगली न्यूज़ है दोस्तों तो बासु चैटर्जी के बारे में। बासु चैटर्जी कौन है? बासु चैटर्जी एक फिल्म मेकर और स्क्रीन राइटर थे जो राजस्थान में जिनका जन्म हुआ था, वो मर गए, नाम बंगाली लग रहा है, इनके फैमिली बंगाली रहे होंगे। ठीक है, इनके दूरदर्शन से ये काफ़ी जुड़े हुए थे थोड़े दिनों से, थोड़े दिनों से नहीं बहुत दिनों से ये दूरदर्शन से, से जुड़े हुए थे। जैसे ब्योमकेश मुखर्जी, ब्योम, ब्योमकेश बनर्जी नाम की जो सीरियल चलती थी उसमें भी इनका कंट्रीब्यूशन था, इन्होंने उसकी फिल्म मेकिंग की थी। काफ़ी सारे फिल्म इन्होंने बताया, जैसे छोटी सी बात, चित्रो चोर, रजनीगंधा, और ये काफ़ी पुराने मतलब फिल्म मेकर हैं। तो मतलब पहले ज़माने के आप समझ सकते हैं, India के पहले ज़माने के फिल्म मेकर हैं। नब्बे साल की उम्र में ये इनकी देहांत हो गई। तो ये इंपॉर्टेंट है। बासु चटर्जी कौन है, फिल्म मेकर और स्क्रीन राइटर थे, ये इनकी देहांत हो गई। अगली दोस्तों न्यूज़ है INS Jalnashwa के बारे में। ये INS Jalnashwa कहाँ पर है, ये सबसे पहले आपको बता दूं कि ये कहाँ पर रहती है। ये विशाखापट्टनम में रहती है। जो विशाखापट्टनम जो हेडक्वार्टर है ईस्टर्न नेवल कमांड का, वहाँ पर रहती है। वहाँ से भेजा गया है इसे Maldievs की कैपिटल मॉल में। वहाँ पर से क्या करेगी दोस्तों, जो भी इंडियंस वहाँ पे फंसे हुए हैं लॉकडाउन में कोविड के चलते, उन लोगों को वापस लेके आएगी वंदे भारत मिशन के तहत। आपको पता है वंदे भारत मिशन के तहत जो भी लोग इंडिया के लोग बाहर में फंसे हुए हैं उनको वापस लाया जा रहा है, फ्लाइट से, प्लेन से, किसी भी तरीके से वापस लेके आया जा रहा है। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि भारत के चार कमांड है, नवल कमांड है, जिसमें से चार कमांड है। जो पहली वेस्टर्न नवल कमांड जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में है, दूसरी ईस्टर्न नवल कमांड जिसकी हेडक्वार्टर विशाखापट्टनम में है, सदर्न नवल कमांड जिसकी हेडक्वार्टर कोची में है और चौथी अंडमान निकोबार कमांड जिसकी हेडक्वार्टर पोर्ट ब्लेयर में है। ठीक है, मैंने बता दिया INS जल Jalnashwa विशाखापट्टनम में यहाँ पे रहती है, ईस्टर्न नवल कमांड में ही। और दोस्तों एक ईस्टर्न नवल कमांड से इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि आईएनएस कलिंगा भी वहीं रहती है और आईएनएस कलिंगा के ऊपर अग्निप्रस्थ नाम की एक मिसाइल पार्क का बनाने की घोषणा की गई है, उसकी फाउंडेशन स्टोन रखी जा चुकी है दो तीन दिन पहले। अब दोस्तों Maldives के देखिए ये जो प्रेसिडेंट है इब्राहिम मोहम्मद सलोही, ये आपको नाम याद रखना होगा, ये रिसेंटली ही वहाँ के प्रेसिडेंट बने थे। उसके बाद फिर Maldives के साथ कुछ अपने रिश्ते बिगड़े, फिर ठीक हुए, खटास मिठास चलती रही, लेकिन आपको नाम याद रखना है प्रेसिडेंट का Ibrahim Solih नाम है उनका। अगली जो दोस्तों अपडेट है ये है कि पीएम गरीब कल्याण पैकेज में पाँच पाँच सौ रुपये बीस करोड़ से ज़्यादा महिलाओं के जनधन अकाउंट में भेजा जाएगा। उसके लिए खर्च आएगी दस हज़ार उनतीस करोड़ रुपए भेजे जाएंगे। अभी आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे फ़ोटो लगा के रखा है कि जो जनधन योजना है ये 28 अगस्त 2014 को शुरू की गई थी। फाइनेंस मिनिस्टर उस समय अरुण जेटली हुआ करते थे, नरेंद्र मोदी जी पीएम पीएम थे और अभी भी हैं। तो यानी जैसे ही पीएम बने थे नरेंद्र मोदी जी, 15 अगस्त पहले इंडिपेंडेंस डे मनाई, उसके बाद आ, लोगों को ये प्रधानमंत्री जनधन योजना का तोहफा दे दिया। अब दोस्तों एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ ये भी आ रही है कि तीन लाख करोड़ एलोकेट किया गया है किसके लिए, एमएसएमईज को लोन देने के लिए, जिसमें हंड्रेड परसेंट सरकार गारंटी लेगी इस लोन में, कोई किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी लोन की, लोन देने की। अब दोस्तों आज का एक क्वेश्चन मैंने पूछना भूल गया। क्वेश्चन ये था दोस्तों कि फॉरेन सेक्रेटरी इंडिया के कौन है। इंडिया के फॉरेन सेक्रेटरी एट प्रेजेंट जो हैं दोस्तों Harsh vardhan Shringhal हैं। ये अभी भी न्यूज़ में रहे हैं काफ़ी, क्योंकि बहुत सारी मीटिंग हो रही है तो ये भी मीटिंग में पार्टिसिपेट करते हैं। तो Harsh vardhan Shringhal, ये आपको नाम याद रखना होगा कि फॉरेन सेक्रेटरी हैं, ये ऑलरेडी पहले रह चुके हैं, एम्बेसडर रह चुके हैं, बांग्लादेश के, यूएसए में रह चुके हैं, थाईलैंड में रह चुके हैं, कहीं हाई कमिश्नर होता है, कहीं एम्बेसडर होता है, तो वो अलग बात है, वो अलग चर्चा का है। तो इसी पोस्ट लगभग दोनों का सेम ही होता है। तो वो यूएसए में सर्व कर चुके हैं, थाईलैंड में सर्व कर चुके हैं, बांग्लादेश में भी सर्व कर चुके हैं और अभी फॉरेन सेक्रेटरी हैं इंडिया के Harsh vardhan Shringhal. तो ये रही आज की अपडेट और ये टोटल क्वेश्चन। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे साथ जुड़ जाइए permanently. Thank you so much.